कि देखिए पुत्री कि अब इसमें कुछ मिसिंग क्या होगा कि ट्राइंगल एबीसी बैने नहीं देखिए इसी लिए कि थोड़ा सा खोपड़ी लगानी पड़े हैं यह कॉंपेशन लेवल का सवाल भी बन जाता है बात में देखिए रहे लेवल में आप इसको डिर्क्री यूज कर सकते हैं इसको एंगल भी और इंगल इसके एंगल बैसक्तर मिले तो अब डरेक्ट अगर आपको पैंगल भी यूज आप तो आप तुरूंच कर सकते कि इसकी इसकी वेल्यू आएगी यहां कॉंपेशन लेवल का कुश्चिन भी बन जाता है खाली यहां मैं यह नहीं कि हमने बस अभी एक्जाम पास करने के लिए इनको पढ़ने नहीं इनको आगे कॉंपेशन लेवल के लिए आपने जर्नेट करना आदा जो यहांका एंगल एंगल ई डाउआan English Levelán कि आपी।। इन मैं लिए Dieseswości Base All usuट यहां का उण इनको इनको छोगए दोगिए को यहां में इनकिका मतलब होगँ फिए भी थे Aurang इकलि और न वी एली द्वेशन को अन चाहीन मतलब होग है नॉरेवान औरल्थे भी और फी देखिया इसको खालिए एंगल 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 इंगल इंगल आपको जो जो लगता है आपको आपने डिजी यह लिखा आप बीच योने लिखा आपकी मर्जी आप फुल लिखें आपका खाली उसको स्पेसिफाइब बीच वाला एंगल आपको बता देगा आप क्या करें लेकिन साइब करते हैं और आपके बहुत हैं आपके बहुत हैं तो मैंकिक लीए नापके अब तो आपका एंगल ABC आपका एंगल B लिखो आपकी मर्थ है यह गिवन है मेरे बच्चे एदक गिवन है ठीक है पेटा तो ना आवास। इसका मतभ़ दियर फोल एंगल 1 इसगोड़ 2 मैंने 1 2 से लिनोट कर दिया इसगोड़ हाफ आपका एंगल ABC यह और यह दोनों इसका सेक्टर डीवाइज दा की बन एंगल इंटो टू इक्वल हाप्स में दो बराबर भागों में आपका परणता है आपका देबनाफी एंगल 1 और एंगल 2 दोनों का हाप हो जाए इसको मैंने एक्वेशिन नमर वादो करेंगा कि देखें कि दिखें अगर आप फोटे बच्ची हैं इसलिए आपको समझाना ज्यादा रहेगा एंगल इसको एंगल उन्होंने दिया आप इसको एंगल cb लिख सकती हुआ इसको ब्रेकेंड में लिखें आप एंगल एंगल cb लिखो याँदा सीबियों कोई फरक हां कहीं प अगर मैंने लिख दिया तो किसी के पेड़ी में दर्द नहीं होने चाहिए कि अपका सम्झाने का मैं टीचर को सई होना चाहिए तो सी निखे में या आपका मैंने मिटा के आपका देखो इसे कि रीजन आपका देखो रीजन हमें साथ जोमेंट्री रीजन मांगती है बिना रीजन के पर्फेक्ट वीजन नहीं हो सकता हो गया सेम रीजन दोबारा लिखने की जर्वक निए आप इसको यहां पर डू एस एबब भी लिख सकती है दू एस एबब अब दो दो बार दो होना लिखेंगे आपका एंगल भाई सक्टर आपका एंगल्स को आपका हाँ करता है यह अगर नहीं के लिखते है तो मुझे फिर आगे लिखना पड़ता हूं इसलिए मेरा बच्छा आप देखें बड़े इसरे नुमबर में क्या करेंगे बड़े इन ट्राइंगल एंगल आप देखें देखेंगे ट्राइंगल भी आपको लिखते हैं अन्दर बिखेंगे तो इसको मुंट्री बड़े हो वे स्थाए थैनल ओकर ऑद खेंगल गविया कोटें टैकर बटेंग में तो उसको मुझेंट्फिट एंटरिवाटू करते हैं यह internal angle bisector है internal आप क्या करेंगे मेरा बच्छा देखिये dividing देखो बटा both sides by 2 देखो मेरा बच्छा half of angle a plus half of angle b और plus half of angle c किसी प्रोट देखो देखो बटे 180 by 2 यह भी half दोरोस है ठीके मेरा बच्छा angle a by 2 यह होगे बटे आपका देखो यहां पर यह 90 होगे मेरा बच्छा angle b angle b कमाता abc ठीके मेरे बटे आप देखो क्योंकि हमने देखो पिटे angle boc दिखाला है angle boc देखो नीचे वाला एंगल हो इसमें एंगल b का तो हाप लेंगी पिटे आप अंदर वाला एंगल ली अंगर वाला नहीं पर वाला हुआ नहीं नीचे वाला आप लिए ठीके मिटे अंगल दो पिटे मैं एंगल b कमातब्ला abc ही होता एंह ठीके बच्छा ना से इंगल c कमातबडे अगर यह अंगर वाला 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 अगी था बटे के बिटें प्लास जब इतर जाएगा वी शक्र को विटक कर श्याग है यह था आप छोटे वाले ट्राइंगल को लिखेंगे लिखेंगे इन ट्राइंगल A sorry एन ट्राइंगल B O C यह चोटा वाले ट्राइंगल नवेड़े है यह देखेंगे यह जो दिया है मेरा बच्चा एद वी ओ यह C होके बचा यह 2 और 4 वस हमने दिलोट किया है यह मेरा बच पर अगल 4 का मता जब अगल O, C, B, ये आपका स्वारी O, B, C, ये अगर S, आपको इंचर बोडी नहीं, आपको पना टाइम सेफ करनी, इसने 2 और 4 लिखनी, इसने 2 की जगो में आप अगल O, B, C लिख सकती दी, अगल 4 की जगो में O, C, फीके मेरे बच्चा, ये भी आपका क् क्योंगेटर, ट्रैंगल की एंगल सम्प्रपड़री, फीके मेरे बच्च, बच्च, एंगल 2, ये आपके 4, जारा गौर करिये का बच्च, धूरिये इसको, एंगल 2 प्लस आगल 4, पर आगल 2 प्लस आगल 4, दॉनों को आपका करें के दोनों बेलिव, दोनों की बेलिव का सब्सक्राइब कर दो इसकी वेल्यू डाल दो कहते हैं आपका सब्स्टूट कर दो या दो इसकी बात है इसको आप यहां रख दो यहां यहां पहले इसको लिख दो इन आप समधरी मेटां इन दोनों 2 ब्लस 4 या इसकी वेल्यू यहां रख दो यहां या दोनों आपका आजीगाए बढ़े और यहां पूरा उतर दर गवेल्यू देगा तो यह थेख सब्सक्राइब कर देंगे और यह क्या था ठीक है अब अगर यही सवाल आपका देपे ऐसे होता देखो एक तो यह बहार आपका देखो अगर यह वह सेक्टर अगर यह और यह आपका यह इंट आपका यह इसेक्टर उता है एक्सक्सराइब के तू यह दिखे वन मेरा बच्चा यह फोर पर देख त्री इस समय नहीं गलते जब यह अपने दिवाइब ऑई करते हैं और इसका जो अंसर आता ना मेरा बच्चा एंगल बी तो सी जब दिखाते हैं तो थोड़ा सा दिक्कात होगे इसमें कहीं दिक्कात नहीं अभी क्या देखो यह अगर मैं नहीं लिखता तो मुझे यहां पर लिखना पड़ता बेटा आए कि यह और भी वो एंगल बाइसक्टर थे इसले एंगल भी कहाँ की वैली इसले मैंने पहले इसको इसको स्पेसिफाइब करें तो क्लिए प्ली प्रीज दूएट